दोस्तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कार को बंफर टू बंफर चलाने के लिए हमें क्लच और ब्रिक का कैसे यूज करना होता है एक सिरी जाना है ना हाँ सीधा चलना है एक डम बढ़ाओ धीरे से बहुत जादा रेस ने अभी फिर पूरा क्लस दबाओ जल्दी से और धीरे से ब्रिक लगाओ अब देखो आपने क्या करा अभी पता चला आपको जब मैंने कहा पूरा क्लस दबाओ धीरे से ब्रिक लगाओ से बता दीजी मैडम तो फिर अब राइट वाला आपका पैर उसको लाना पड़ेगा न थोड़ा ये चीजे थोड़ा सेट करनी पड़ेंगी आपको चलो पहले ब्रिक को रिलीस को रो फिर हाप क्लच चोड़ो क्योंकि गाड़ी यहां चड़ाई पे है गाड़ी चड़ाई राइट और खोल का राइट वापास लेफट आओ तो फिर पूरा क्लच दबाओ फुल क्लच और धीरी से ब्रिक प्यार से एक दब गुड़ अभी पहले क्या दबाया अपने एक्सलेट पहले मैडम याद कर लो एक्सलेटर किसको कहते ब्रिक किसको कहते ठीक है यह सब पिंग है थोड़ी चड़ाई है अब आपने पूरा क्लच दबाके ब्रिक ले लिया गाड़ी रुक गई रुक गई अब वापस इसको बढ़ाना है तो नॉमल हम लोग पहले क्या करते प्लेन रोट पे पहले ब्रेक छोड़ते फिर क्लच छोड़ते यही तो करते पर यहां पहले आपको हाप क्लच छोड़ना है जब गाड़ी आगे वाइबरेट होने लगे बढ़ने लगे फिर ब्रेक छोड़ना है अगर पहले ब्रेक छोड़ोगे तो गाड़ी पीछे चली जाएगी जरा पहले ब्रेक छोड़ो पहले ब्रेक छोड़ दियो दो छोड़ो राइट उखो हलका सा हलका सा राइट हाँ वापस पूरा क्लस दबाओ धीरी से ब्रेक बहुत प्यार से हाँ बस गुड़ आपका ना राइट वाला पैर थोड़ा सा उपर और खिसकाओ गलत रख्यों ये पॉइंट होना चाहिए जो अभी रख्यों ना ये पॉइंट होना चाहिए आप एक्दम वो रख रहे हो जो अब उठा सिर्फ कि कभी भी स्लीप कर जाए अब जाओ हाप क्लच छोड़ो बस गुड़ फिर वापस पूरा क्लस दबाओ फिर ब्रेक लो हलका फिर हाप क्लच छोड़ो अब फिर पहले हाप क्लच छोड़ो जैसे इंजन वाइबरेट करने लगे तो ब्रेक छोड़ना है हलका राइट रखो राइट बस वापस लेफ्ट आओ जाने दो धीरी धीरे और लेफ्ट आओ थोड़ा सा और लेफ्ट हाँ और लेफ्ट हाओ अब रोको पूरा क्लच ब्रेक स्टॉप करो बस अब श्टेरिंग सीधी रखो छोड़ना नहीं क्लच ब्रेक श्टेरिंग सीधा करो ठीक है अब आपको क्या लग रहा है यहां से ऐसा लग रहा है जिसे हमारी गाड़ी पेड में टकरा है आपको ये चीश हुह रहे कि गाड़ी और पेड के बीच में कितना सपेस है अभी जब आप गाड़ी बढ़ाओगे तो यह देखो यहां से कितनी जगे है आपकी गाड़ी के बोनट से और पेड़ के बीच में एक फिट का लगबग फासला है चलो बढ़ाओ धीरी धीरी गाड़ी पहले ब्रेक छोड़ो और हाफ कलचा धीरी धीरी बढ़ाओ और हलका सा रहा हलका हाँ अब बढ़ाते जाओ अब रोको पूरा कलच धीरी ब्रेक अब देखो ये इस्पेस कितना है अभी इस्पेस है गाड़ी टकराएगी नहीं बट सट जाएगी थोड़ा सा ठीक है ये जो अब यहां से ऐसा लग रहा है कि गाड़ी हमारी टकरा गई है समझ में आ रहे है यहां से ऐसा लग रहा है टकरा गई बट टकराई देए अभी इस्पेस है अभी आपकी गाड़ी के बगल में लेकिन नीचे वाला जो पोशन है पेड़ जो नीचे से चोड़ा है वहां से टकरा जाएगी गाड़ी आपकी तो हलका सा राइट दबाना श्टेरिंग राइट गुमाओ थोड़ा सा और और बस अब पहले ब्रिक छोड़ो फिर हाप कलच छोड़ो जाने दो बस अब रोको यहां पे अब देखो यह साइड मिरर आपके टकराएगा नहीं टकराएगा नहीं टकराएगा बस जाने दो और हलका लेफ्ट आउ बस जाने दो दीरी दीरे छoke, लेफ्टी रखना राइट से गाड़ी आ गई आपके और लेफ्ट आउ थोड़ा सा हां जाने दो बढ़ाओ दीरी दीरे हां हलका सा रिंस लो राइट अख को जादा नहीं और left आओ ये था जो मैंने सिखाया आज आपको half clutch पे गाड़ी को बढ़ाना left आओ ज्यादा right चली गई है आप देखो ये देखो कितनी जगी छोड़ दी धर इस side में ये खुद को देखना है मैं बोलू तब नहीं सिदी करो ये right गुमाओ right ये decision आपको खुद से लेना है और left आओ left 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 सिदी करो सिदी करो दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो इसे like करें share करें comment box में ज़रूर बताए वीडियो कैसा लगा अगले वीडियो में फिर मिलते है जैहिन बंदे मातरम हसते रो मुस्कुराते रो फिरमलेंग राइ तो कोल का राइ तोड़ा सा हाँ